हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की जो रीडिंग है, आ, मैंने कल पोल डाला था, ठीक है, जिसमें मैंने आ, चार टॉपिक आप लोग को बताए थे और उस चारों टॉपिक में से आपको बोला था कि उसमें से आपको जो है ना वोट करना है, किस टॉपिक पे आपको रीडिंग चाहिए। तो आप लोग ने जो है आ, सबसे ज़्यादा वोट किया क्या टॉपिक को, वो टॉपिक है कि Kya Valentine's Day Ke Pehle Aapka reunion हो जाएगा, ठीक है। इसी टॉपिक पे जो है आज की हम अपनी रीडिंग करेंगे, देखेंगे कि क्या वैलेंटाइन डे से पहले reunion होगा आपका, ठीक है। तो यही हम <laughs> देखने वाले हैं आज की इस रीडिंग में। सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं इसी टॉपिक को, ठीक है। और उसके बाद मेरे पास दूसरा भी टॉपिक था, टॉपिक मुझे वो याद नहीं है, तो वो टॉपिक छोड़ो, उस टॉपिक पे मैं आपको शाम को वीडियो दूंगी। लेकिन आ, मैं जो है अभी आ, इसी टॉपिक पे वैलेंटाइन डे के पहले reunion होगा आपका, आ, इस टॉपिक पे हम लोग रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। सो इस टॉपिक पे रीडिंग करने के लिए मैं पहले आपकी एनर्जीज को देखूंगी, यानी कि आपकी सिचुएशन को देखूंगी, और उसके बाद मैं आपके पार्टनर के लिए रीडिंग करूंगी, ठीक है। तो आप लोग समझ गए, मैं पहले भी जैसे पहले की रीडिंग्स करती हूँ वैसे ही ये वाली भी रीडिंग करने वाली हूँ। तो और टॉपिक समझाना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको समझ में नहीं आता, पहली बार आते हैं चैनल पे, उनको बिल्कुल भी नहीं पता कि हमें कैसे क्या करना है, है ना। तो ये सिचुएशन है आपकी, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है या आपके लव रिलेशनशिप में क्या क्या हुआ था, क्या क्या चीज़ें हैं अभी भी, वो सब हम इस कार्ड से देखेंगे, ओके। तो इसके बाद हम देखेंगे आपके पार्टनर की एनर्जीज को और देखेंगे कि हाँ वैलेंटाइन डे के पहले reunion होगा आपका या नहीं होगा, ठीक है। चलो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी, जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनकी अभी करंट सिचुएशन क्या है, please universe guide me, please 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 guide me. Five of swords की एनर्जी है, ओके। और कार्ड्स देखते हैं। Please universe guide me, please guide me, please please guide me, please guide me, please guide me. Okay, the empress, okay, wow. <laughs> So चलिए और कार्ड देखते हैं। Please universe guide me, so please guide me, please universe guide me.
यहाँ पे है सेवन ऑफ कप्स की energy. Okay, seven of cups. Okay, चलो और कार्ड देखते हैं। Please guide me, please universe, please guide me. अभी की सिचुएशन क्या है, जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनकी। <laughs> चलिए देखते हैं। Please universe guide me, please guide me. Train, train आवाज़ लगा रही है इसलिए मैं हंस रही हूँ। देख रहे हो, कभी कभी आवाज़ आ रही है आपको। The devil की एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। Please guide me. सो यहाँ पे कार्ड है मेरे पास थ्री ऑफ कप्स क्या। ओके, और कार्ड देखते हैं। Please guide me. Death. Okay, so चलो देखते हैं। यहाँ कार्ड है टेम्परेंस का card, bottom of the deck. Okay, bottom of the deck. तो गाइज यहाँ पे जो एनर्जी मुझे बता रही है, ठीक है, पहले तो यहाँ पे सच में आपकी चाहत यही है कि आप दोनों का reunion हो और Valentine's Day Ke Pehle ही हो, ठीक है। तो ये तमन्ना है, इसलिए मेरे पास ये टेम्परेंस का card bottom of the deck आया है, ठीक है। Bottom of the deck, temperance, reunion, ठीक है। reunion की चाहत रखते हो आप अपने पार्टनर से, ठीक है। और देखो ट्रेन भी बोल रही है, सिग्नल मिल रहा है आपको, reunion. <laughs> तो गाइज यहाँ पे जो कार्ड बता रहे हैं, आपकी सिचुएशन को मैं देख रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखो सिचुएशन तो बड़ी आपकी मुझे अटपटी सी दिख रही है, मतलब कि सिचुएशन जो है ना आपकी सही मुझे दिख नहीं रही है, ठीक है। आप अपने ब्यूटी पे तो फोकस कर रहे हो, ध्यान दे रहे हो कि हाँ मुझे सुंदर दिखना है, मुझे पार्लर जा रहे हो, हेयर स्ट्रेट, हेयर कर्ली करवा रहे हो, अपनी खूबसूरती पे ही ध्यान दे रहे हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आपके पार्टनर की मैं बात करूँ, आपके पार्टनर के लिए आपकी एनर्जी जो है ना यहाँ पे क्या हो गया है, यहाँ पे एकदम से डेविल की एनर्जी है, देख रहे हो डेविल की एनर्जी, यानी कि निगेटिव हो रहे हो, हाँ निगेटिव हो रहे हो आप। यहाँ पे देखो the empress है, यहाँ पे अपने आप को सजाने खूबसूरत करने के चक्कर में भी, और यहाँ पे निगेटिव भी हो रहे हो। यहाँ पे ये ही सोच के निगेटिव हो रहे हो आप कि पता नहीं कॉल करेगा, मैसेज करेगा कि नहीं करेगा, वैलेंटाइंस है, बर्थडे आ रहा है मेरा, है ना, तो पता नहीं वो कॉल करेगा कि नहीं करेगा, आप इसी सस्पिशन में हो, ठीक है। आपके अंदर जो है ना निगेटिव एनर्जीज मुझे दिख रही है कि निगेटिविटी आपने आ, अपने अंदर आ, पालनी स्टार्ट कर दी है, जो कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि नहीं करना है, निगेटिविटी को दूर भगाओ, है ना। तो निगेटिविटी को दूर कैसे भगाया जा सकता है, कैसे?
ओके, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कंफ्यूजन हो रही है। यहाँ पे आप समझ नहीं पा रहे हो कि आप अपने पर्सन की सिचुएशन को देख के ही यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हो, उनके बर्ताव को देख के कंफ्यूज हो रहे हो, उनके बात करने के बिहेवियर से या फिर उनके बिहेवियर से ही आप यहाँ पे आपको कभी लग रहा है कि यार ये पर्सन है या नहीं है। आप उनको कॉल करने की, मैसेज करने की कोशिश कर रहे हो बट इग्नोर, इग्नोर कर दे रहे हैं, वो ब्लॉक कर दे रहे हैं आपको हर जगह से, ब्लॉक करके रखा है उन्होंने। सेपरेशन में तो चल ही रहे हो, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हो, कंफ्यूज हो रहे हो कि क्या होगा, इस रिलेशनशिप का फ्यूचर होगा भी कि नहीं होगा, क्लियर नहीं दिख रहा है आपको, ठीक है, कुछ क्लियर नहीं दिख रहा है एकदम से। आ, कहते हैं ना कि ना इधर आ, आप पैर रख सकते हो ना इधर रख सकते हो, बस वहीं पे खड़े हो, खड़े हो बस, ठीक है, स्टक हो। फैमिली इशू हो सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है आप दोनों के बीच में, और इस वजह से आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक किया है, आप दोनों अलग हो, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन है, थर्ड पार्टी की वजह से भी यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है पेनफुल, पेनफुल सिचुएशन से गुजर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। और डेथ का कार्ड है, ठीक है, न्यू बिगनिंग का वेट है, बस यहाँ पे वेट हो रहा है न्यू बिगनिंग का, जल्द से जल्द न्यू बिगनिंग हो, जल्द से जल्द जो है ना यहाँ पे reunion हो। आपका, आपको वेट है यहाँ पे reunion का, जल्द से जल्द जो है ना यहाँ पे आपको रिजल्ट मिले, आप यही चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो निगेटिविटी है, जो थर्ड पार्टी है, आप चाहते हैं कि हाँ जल्द से जल्द ख़त्म हो, आपको ख़त्म करना है, ठीक है। पता नहीं आप इसी सिचुएशन में या फिर आ, इसी आ, सोच में हमेशा डूबे रहते हो और सोच सोच के जो है ना यहाँ पे डेविल की एनर्जी है, यानी कि निगेटिव थॉट्स क्रिएट कर रहे हो अपने माइंड में, ठीक है। निगेटिव थॉट्स क्रिएट कर रहे हो, क्रिएट कर रहे हो, अपने पर्सन के पास भेज रहे हो, ठीक है। तो आपके पर्सन क्या करेंगे, निगेटिव एनर्जी में जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यही है कि आप निगेटिव नहीं सोचोगे, आप बिल्कुल नहीं सोचोगे कि आपका reunion नहीं होगा, आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, ठीक है। यहाँ पे reunion हो गया है, कहना reunion तो हो गया है, हम दोनों तो खुश हैं अभी, है ना। तो यहाँ पे यही सोचना है, ओके। तो चलो हम देखते हैं कि क्या आप दोनों का Valentine's Day Ke Pehle reunion होगा या नहीं, ठीक है। चलो देखते हैं, please universe guide me.
Please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनका reunion Valentine's Day Ke Pehle हो जाएगा? सो, पहला कार्ड यहाँ पे है मेरे पास the emperor. Okay, the emperor का कार्ड है और कार्ड देखते हैं। Please universe guide me, please guide me, please guide me. Hmm, knight of cups, knight of cups. बहुत सारे कार्ड्स हैं, सो मैं नहीं ले रही हूँ, बहुत सारे कार्ड्स हैं, है ना। तो चलो और कार्ड्स निकालते हैं। अगेन देख लो इतने सारे कार्ड्स। एनर्जीज कभी कभी ज़्यादा हो जाती है ना, तभी ऐसा होता है। चलो और देखते हैं। Please universe guide me, please universe guide me, please please guide me, please universe guide me, please guide me. So ये कार्ड है मेरे पास seven of pentacles. Please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, क्या उनका reunion हो जाएगा Valentine's Day Ke Pehle? Please guide me, please guide me, please guide me. Seven of swords. Hmm, okay. Please universe guide me, please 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 guide me, please universe guide me. Seven number, oh my god, seven seven लगता है ना किसी किसी का जो है ना, यहाँ पे मुझे लगता है कि सेवन से कोई <laughs> नाता है आपका, ठीक है, कोई ना कोई रिलेशन है, यानी कि सेवन और उनका डेट, डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पे, या फिर आपका हो सकता है, या मंथ हो सकता है, ठीक है, या मिले होंगे, कुछ ना कुछ सेवन से रिलेटेड है आप दोनों की लाइफ से। हो, हो सकता है कि मूलांक हो आपका seven number. Two of cups, ओहो very nice. Please universe guide me, please guide me. So यहाँ पे है पेज ऑफ सॉर्ड्स का card. Okay, please guide me, please guide me. The hierophant, hmm, please guide me. यहाँ पे मेरे पास नाइट ऑफ सॉर्ड्स, ओके, और कार्ड देखते हैं, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, हो the empress. यहाँ पे भी और उस डेक में भी the empress का कार्ड आया है मेरे पास, दोनों ही डेक में आया है। सो, मेरे पास बहुत सारे कार्ड्स हैं, मैं नहीं ले रही हूँ। Please universe guide me.
<laughs> टेम्परेंस, वाह, ये देखो, आप लोग को यकीन नहीं होगा, यहाँ पे बॉटम ऑफ the deck मैंने दिखाया था ना टेम्परेंस का कार्ड, यहाँ पे भी देखो टेम्परेंस, वाह। सो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है the devil, bottom of the deck. So आज का जो हमारा टॉपिक है कि Kya Valentine's Day Ke Pehle reunion होगा आपका, तो चलो स्टार्ट करते हैं। साइन में आपको बताती हूँ, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, और यहाँ पे है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, और मेरे पास यहाँ पे फायर भी है, ऐसे मेरे पास फायर भी है, ठीक है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर देखा जाए तो साइन कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। मैं आप लोग का ऐसे ही, आप लोग बोलते हो इसलिए मैं बोल देती हूँ साइन वगैरह, ठीक है। हाँ, फायर तो यहाँ पे है ही। चलो यहाँ पे रीडिंग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। सो, यहाँ पे गाइस कार्ड बता रहे हैं आपके पर्सन की एनर्जीज को मैं देख रही हूँ कि हाँ क्या है, क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी थिंकिंग हो रही है इस रिलेशनशिप को लेकर के, है ना। तो यहाँ पे यही मुझे कार्ड्स बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन ने चीट किया है आपके साथ, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, मैंने आपके कार्ड्स निकाले तो मैंने आपको बोल, बोला कि हाँ थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, और थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पे, ठीक है। थर्ड पार्टी की वजह से आपके पर्सन ने आपको चीट किया है, इस पर्सन ने आपको झूठ बोला है, इस पर्सन ने बहुत सारी बातें छुपाई हैं, चीटर है ये पर्सन, ठीक है, धोखा दिया है इस पर्सन ने आपको। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि ये पर्सन का मुझे दिख रहा है ना reunion का हम लोग देख रहे हैं। देखो इस पर्सन ने धोखा तो दिया है, चीट तो किया है, फिर भी आपके बारे में सोच रहा है ये पर्सन। धोखा तो भरपूर दिया है, बहुत अच्छे से धोखा दिया है, सोच समझ के धोखा दिया है इस पर्सन ने, ठीक है। या कहें तो धोखा दिया है फिर भी आप जो है ना उसी का वेट कर रहे हो, उसी का इंतज़ार कर रहे हो कि नहीं ये पर्सन धोखेबाज ही नहीं है, आपको यकीन ही नहीं हो रहा है। चलो यहाँ पे यहाँ पे ये कार्ड देखते हैं। यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि हाँ ये पर्सन जो है ना सोच जरूर रहा है आपके बारे में, ये पर्सन आपके बारे में थिंकिंग ज़रूर कर रहा है। और यहाँ पे ये पर्सन मुझे बहुत ही देख रहे हो, इनकी इनकी एनर्जी देख रहे हो, एकदम से गुस्से वाली एनर्जी है ना। मैं जो कहता हूँ भाई वही तुम करो, वो वाली एनर्जी है इस पर्सन की, ठीक है। जिद्दी स्वभाव, एज गैप हो सकता है आप दोनों के रिलेशनशिप में, ठीक है। थर्ड पार्टी यहाँ पे इनकी फैमिली भी हो सकती है। The hierophant है मेरे पास, ओके।
इनकी मदर हो सकती हैं या फादर हो सकते हैं, सिस्टर हो सकती हैं, भाभी हो सकती हैं, कोई भी हो सकता है, लेडी पर्सन, या फिर फादर भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे यही मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना सोच रहे हैं आपके बारे में, आपको कॉल करना चाहिए, मैसेज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस पर्सन ने तो पहले तकलीफ़ें दी हैं, पहले धोखे दिए हैं आपको, इस पर्सन ने आपके इमोशंस के साथ खेले हैं, है ना। तो यहाँ पे मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन को अभी क्लियरिटी चाहिए, ठीक है, आपके पर्सन को अभी क्लियरिटी चाहिए। क्लियरिटी ये चाहिए कि इनको कॉल करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए, आपकी तरफ आगे बढ़ना भी है कि नहीं बढ़ना है। इस पर्सन को क्लियरिटी चाहिए पहले। ये जब तक क्लियर नहीं होंगे तब तक ये पर्सन कॉल या मैसेज बिल्कुल नहीं करेंगे। मुझे कॉल मैसेज करते हुए ये नहीं दिख रहे हैं जब तक इनको क्लियरिटी नहीं मिलेगी। हालांकि हालांकि इस पर्सन ने प्यार आपसे किया है, आपने भी इस पर्सन से प्यार किया है, यहाँ पे सोलमेट कनेक्शन है, ठीक है, सोलमेट एनर्जी है। आप आप और आपके पार्टनर जो है ना दोनों सोलमेट कनेक्शन में हो, ठीक है। फिर भी आपके पर्सन ने आपके साथ चीट किया, आपको धोखा दिया, आपको तकलीफ दी, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे तो कार्ड बता रहे हैं कि इस पर्सन को प्यार है आपसे, पास्ट लाइफ कनेक्शन फील होता है इस पर्सन को, ये पर्सन खिंचाव महसूस करते हैं आपके लिए। और इस पर्सन को क्या है अब, ये पर्सन ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। ये ट्रस्ट जो है ना, मुझे लगता है कि ये आपको सोच रहे हैं कि इसने मुझे धोखा दिया है इसलिए इनको ट्रस्ट नहीं हो रहा है, या फिर आप उन पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, आप उन पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो, या आपकी लाइफ में ये पर्सन दोबारा आएंगे ना तो आप इन पर ट्रस्ट नहीं करोगे। अगर ये कोई रीज़न बताते हैं कि हाँ मैंने इस कारण से तुम्हारे साथ ये किया, तो आप उन पर ट्रस्ट नहीं करोगे, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। हालांकि इस पर्सन का मुझे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन जो है यहाँ पे अपनी ईगो, अपने एटीट्यूड को यहाँ पे साइड रख के ये पर्सन सोचेगा ज़रूर कि हाँ चलो बात तो करते हैं, वैलेंटाइंस डे आने वाला है, लव वाला महीना आने वाला है, तो बात तो ज़रूर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बातें मुझे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना यहाँ पे बातें करते हुए मुझे ये पर्सन दिख रहा है, यानी कि आपकी तरफ मुझे ये एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे अपना प्यार, अपना कप ऑफर करने के लिए ये पर्सन जो है ना एक्शन लेने वाले हैं। ये पर्सन आएंगे तो आपसे लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं, ठीक है, बहस हो सकती है, बहुत अच्छी खासी बहस होगी, ठीक है। तुमने ऐसा किया, तुमने वैसा किया, इसलिए मैंने ऐसा किया, ठीक है। ये पर्सन देखना आपको घुमाएंगे ज़रूर, अपनी बातों में लपेटेंगे ज़रूर। ये पर्सन क्या करते हैं, बड़े ही चालाक किस्म के पर्सन हैं, मैनिपुलेट करते हैं आपको, ठीक है, बड़े ही मैनिपुलेट करते हैं, मैनिपुलेटिंग पर्सन है ये।
यहाँ पे मुझे तो यही दिख रहा है कि इमोशनल ड्रामा करके है ना, ये पर्सन आपको आपसे बात कर लेते हैं, यानी कि ऑन ऑफ वाला भी सिस्टम मुझे दिख रहा है। यहाँ पे आते हैं जाते हैं आते हैं जाते हैं, तो इनका वही है, मैनिपुलेट करते हैं आपको, किसी और के साथ भी रिलेशन रखते हैं, मैनिपुलेट कर लेते हैं। जब आ, कहते हैं ना कि उधर से उनकी बातचीत बंद हो जाती है तब इधर छलांग मार लेते हैं। तो कुछ लोगों के लिए तो मुझे ये भी दिख रहा है, ठीक है। छोड़ो, चलो को चलो आगे बढ़ते हैं। ऐसे लोग जो है ना, हे भगवान, इनका कर्मा इनको पता नहीं क्यों ईश्वर इतना देने में देर कर देते हैं, लेकिन देते ज़रूर हैं। तो चलो यहाँ पे जो है कार्ड्स मुझे ये भी बता रहे हैं कि ये पर्सन जो है ना, इस पर्सन का मुझे दिख रहा है कि हाँ यहाँ पे reunion ज़रूर होगा, ठीक है। यहाँ पे आप दोनों का जो है ना Valentine's Day Ke Pehle reunion होगा। मुझे जहाँ तक कार्ड्स की एनर्जी बता रही है ना कि ये पर्सन आपके लिए एक अट्रैक्शन फील करेंगे, ठीक है, अट्रैक्शन फील करेंगे, आपकी पिक्स वगैरह आपके बारे में खोज खबर रखना ये पर्सन स्टार्ट करेंगे, ठीक है, स्पाई करेंगे हमेशा आपको, हमेशा ही ये पर्सन स्पाई करेंगे। अभी भी जो है ना ये पर्सन किसी ना किसी से आपके बारे में कहें तो आपके पर्सन जो है ना किसी ना किसी से पता करते रहते हैं, ठीक है। तो ये पर्सन और आपका यहाँ पे reunion होगा, क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ कप्स भी है और यहाँ पे टेम्परेंस भी है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं मुझे, ठीक है, कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन और आपका reunion यहाँ पे हो जाएगा। Reunion होने के पहले यहाँ पे ये पर्सन जो है ना किसी की गाइडेंस लेंगे, यानी कि कहें तो ये पहले अपने घर वालों को राज़ी करेंगे, ठीक है। शादी करना चाहते हो आप दोनों तो यहाँ पे घर वालों को राज़ी करेंगे। जिनकी लाइफ में फैमिली इशू है मैं उनके लिए बता रही हूँ कि वो अपने घर वालों को राज़ी करके ही आपको कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। Reunion यहाँ पे होगा, Valentine's Day Ke Pehle ही होगा reunion, ठीक है, मैं बता रही हूँ। यहाँ पे नौ तारीख जो है ना, नौ तारीख तक मुझे लग रहा है कि नाइन डेट तक मुझे लग रहा है कि आप दोनों का जो है ना यहाँ पे reunion हो जाना चाहिए, ठीक है। नाइन इलेवन भी है, ठीक है, थर्टीन, हम्म, नाइन तक जो है ना आपका, या फिर कहें तो इलेवन तक आपका reunion यहाँ पे हो जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे इतना, आ, इतने डेट तक जो है ना आ, यहाँ पे reunion हो जाना चाहिए आप दोनों का, क्योंकि चौदह फैब, फैब को ही वैलेंटाइंस डे होता है, तो उसके पहले मुझे तो यही नंबर दिख रहे हैं, ठीक है, यही नंबर दिख रहे हैं मुझे कि आपका और इनका जो है ना reunion इतने टाइम में हो जाएगा, ठीक है। चलो मैं जो है ना रोमांस एंजल ऑरिकल कार्ड से भी देखती हूँ कि reunion होगा, ठीक है, देखते हैं इस कार्ड से भी। Please universe guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं क्या उनका reunion होगा Valentine's Ke Pehle? Please guide me, Valentine's Day Ke Pehle होगा reunion, please guide me. You deserve love, so आप जो है ना लव डिजर्व करते हो। पहला कार्ड मेरे पास आया है you deserve love, तो आप लव डिजर्व करते हो। आप इतना लविंग केयरिंग पर्सन हो, हम्म, इतने मैच्योर पर्सन हो। इंगेजमेंट, बहुत सारे लोगों का मुझे दिख रहा है कि प्रपोजल के साथ साथ इंगेजमेंट भी हो सकती है। <laughs> बहुत अच्छी एनर्जी। ओके, हम्म, तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि यहाँ पे जो है ना reunion तो होने वाला है। कहीं हो सकता है कि आप लोग जाओ घूमने भी, ठीक है। आप अपने इनर ब्लॉकेजेस पे भी आपने बहुत वर्क किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि हाँ reunion तो होगा। कुछ कार्ड्स जो है ना, चलो मैं और कार्ड्स निकालती हूँ। मेरा माइंड जो है ना कुछ और ही कह रहा है। मेक the effort. हम्म, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये कार्ड बता रहे हैं कि आप दोनों का जो है ना यहाँ पे आ, मुझे लग रहा है कि एफर्ट्स दोनों में से किसी, किसी एक ने ज़्यादा लगाया है इस रिलेशनशिप में दिया है, या फिर आ, किसी ने कम लगाया है एफर्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है, ठीक है। तो चलो और कुछ देख लेते हैं मैसेजेस क्या हैं, ठीक है। तो चलो कुछ मैसेजेस देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। ओह my God, इतने सारे मैसेजेस। हम्म, सो फैमिली नहीं मान रही है, देख लो, फैमिली नहीं मान रही है, फैमिली नहीं मान रही है। ये आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि फैमिली नहीं मान रही है, ओके। मुझे छोड़कर तुम जो तुम जाओगे बड़ा पछताओगे, पछताना तो इनको चाहिए। मैरिज, मैरिज, तो यहाँ पे मैरिज का कार्ड अ, मुझे आया है, ठीक है। ज़िंदगी कहाँ से कहाँ आ गई। हम्म, सो ये पर्सन उदास है और कह रहे हैं कि ज़िंदगी कहाँ से कहाँ आ गई। तुमसे मुलाकात अक्सर सपनों में होती है, तो आपसे मुलाकात अक्सर <laughs> उनके सपनों में होती है। तुम कॉल करो, हम्म, हम्म, तुम कॉल करो, तो आ, मैं जानना चाहता हूँ तुम मुझे मिस करते हो। हम्म? तो ये जानना चाहते हैं मिस करते हो या नहीं, बता दो आप इनको। मैं तुमसे ट्रू लव करता हूँ, तो ये आपसे ट्रू लव करते हैं, वेरी नाइस। तुम्हारे साथ तुम्हारा साथ चाहिए मुझे उम्र भर, ठीक है, तुम्हारा साथ चाहिए मुझे उम्र भर। आ, तुम्हारे बाल मुझे बहुत पसंद हैं, ओहो, इसीलिए आप अपने बालों पे ज़्यादा वर्क कर रहे हो, ध्यान दे रहे हो। यहाँ पे आर लेटर से आपका या फिर आपके पार्टनर का नाम हो सकता है, यहाँ पे के से हो सकता है, और मेरे पास दो ही इनिशियल्स हैं, ठीक है। और लव your voice, आपकी आवाज़ उनको बहुत पसंद है, वेरी नाइस। वैसे मेरी भी आवाज़ बहुत अच्छी लगती है बहुत सारे लोगों को। तुम आओगे मुझे यकीन है, तो तुम आओगे मुझे आ, ये यकीन है, ये आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं, या आपका मैसेज हो सकता है उनके लिए। सो, यही है। सो, ये रही आपकी रीडिंग कि Valentine's Day Ke Pehle reunion होगा आपका, तो हाँ जी हो जाएगा, ठीक है। सो, ये रही आपकी readings. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।